सबसे पहले मैं यूएस होस्ट को धन्यवाद देता हूँ। मैं अपना परिचय से शुरुआत करूँ। माई सेल्फ धर्मेंद्र कुमार, मैं वाराणसी में रहता हूँ। दोस्तों, मैंने 12 साल जॉब किया यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में और जॉब करते हुए मुझे ये बिजनेस मिला। मैंने पार्ट टाइम किया, शुरुआत में दो साल जॉब करते हुए खाली समय का सदुपयोग किया और दो साल बैंक से छुट्टी ली, लीव विदाउट पे रहे और उसके बाद चार साल के बाद हमने यूनियन बैंक को परमानेंट टाटा बाय बाय कर दिया। आज पिछले सत्रह साल से मैं इस बिजनेस में हूँ, मोर देन सेवनटीन ईयर्स। देखें दोस्तों, मैंने जो महसूस किया है, मेरा जो सत्रह साल का अनुभव है वो ये कहता है कि आरसीएम <clears throat> को ज्यादातर लोग बिजनेस नहीं मानते। यहाँ पे वो मेंबर बनाने की सोच लेके आते हैं, मेंबर बनते हैं, मेंबर बनाते हैं और उसके बाद कुछ दिन के अंदर ही वो रिजल्ट चाहते हैं और जब उनको रिजल्ट नहीं दिखाई देता वो क्विट कर जाते हैं। और ऐसे लोगों की संख्या बहुत ज्यादा है। मुझे आज भी याद है जब पहली बार मेरे पास आरसीएम बिजनेस आया तो मैंने भी यही बातें की। मैंने कहा भाई साहब ये सब मेंबर बनाने की स्कीम है और इनका कोई लाइफ नहीं है, कोई फ्यूचर नहीं है। बट जो व्यक्ति आए थे, हमारे छोटे भाई के साथ आए थे, आदरणीय सुधेंदु शेखर जी हैं, <clears throat> मेरे अपलाइन हैं, उन्होंने मेरे को मार्केटिंग प्लान दिखाया। उन्होंने कहा कि सर दस मिनट का प्लान है, आप देखो। तो मैंने कहा यार ये सब फालतू चीजें देखने का मेरे पास टाइम नहीं है। जनरली होता है, सबके साथ होता है, मेरे साथ भी हुआ, कोई अनकॉमन चीज नहीं हुआ मेरे साथ। बट उन्होंने मेरे से बोला कि सर मैं बहुत गंभीरता से इस काम को कर रहा हूँ, आप मेरे को सिर्फ देख के बता दो कि मैं इस काम को करूँ कि नहीं, मेरा कैरियर इसमें क्या है, सुरक्षित है या नहीं है। और मैं आपको रियल बता दूँ कि अगर मेरे को समझाने के लिए प्लान दिखाते तो शायद मैं प्लान नहीं देखता। लेकिन होता है ना कि जब आप किसी से राय मांगते हैं तो हमारे हिंदुस्तान में राय बहादुर तो बहुत हैं और मैं भी राय बहादुर ही था। तो मुझे लगा कि यार बेचारा भटक गया है, चलो देखते हैं इसका प्लान, देख के इसको राय दे देते हैं इनको कि भाई साहब ये सब चीजों में कोई फ्यूचर नहीं है। मैंने कहा चलिए ठीक है दिखाइए। मैं बिल्कुल अनमाने ढंग से प्लान को देखा था, लेकिन एज ए बैंकर, चूंकि <clears throat> रुपयों का कारोबार बैंक में होता है, आ, मैंने वहाँ पे जब प्लान देखा उनको राय देने के लिए, लेकिन मेरे को प्लान में लगा कि यार इसमें तो पैसा कमाया जा सकता है, यहाँ तो पैसा दिख रहा है। तो मैंने छोटा भाई से बोला कि यार एक चीज बताओ, इस बिजनेस में ज्वाइन करने के लिए क्या करना पड़ता है? तो उसने कहा बहुत सिंपल है, उस समय पंद्रह सौ रुपए की किट आती थी, तीन जोड़ी कपड़ा खरीदो आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी। देखिए मैं क्या बताना चाहता हूँ, what I want to give you message. हम आरसीएम की बातें तो बहुत करते हैं, बहुत लंबी लंबी बातें करते हैं, बड़ी बड़ी भाषणबाजी करते हैं, लेकिन प्लान नहीं दिखाते। सतीश पंडित जी कहते हैं कि वर्ड फूड इज प्लान. क्या है प्लान? आपको प्लान शेयर करना होगा लोगों के साथ। आरसीएम बिजनेस में मैंने देखा है, हमारे भी बहुत सारे लोग हैं, हमारे ग्रुप में भी बहुत सारे साथी हैं। मैं कई बार मीटिंगों में जाता हूं तो स्टेज पर चढ़ के भाषणबाजी खूब करते हैं। निश्चित निश्चित रूप से आप दीजिए, प्रोडक्ट के बारे में बताइए, ट्रेनिंग दीजिए, सब कुछ करिए, बट बेसिक चीज जो क्रक्स है वो प्लान है। तो आज मेरा, मैं आज आपको प्लान दिखाना चाहता हूं डिजिटली कैसे हम किसी को बताएं कि आरसीएम क्या है, क्योंकि बहुत जरूरी है दोस्तों इसका प्लान शेयर करना, क्योंकि जब तक आप प्लान नहीं दिखाते हैं, प्लान नहीं देखते हैं, तब तक आप इस बिजनेस में मुझे ऐसा नहीं लगता कि आप बहुत बड़ी उपलब्धि की तरफ बढ़ जाएंगे, अचीवमेंट की तरफ बढ़ जाएंगे। प्लान को कैसे दिखाना है पहले इस चीज को समझना है। आज एक्चुअली मेरा प्लान का वो डिजिटली नहीं खुल पा रहा है, मैं अभी उसको आ, प्रयास किया था, बट कोई बात नहीं है, मैं आपको थोड़ा सा गाइड करना चाहूंगा। देखिए, मैं प्लान आप हर जगह आप डिजिटल तो नहीं दिखा सकते, आपको प्लान का महत्व पहले समझना है। What is the importance of plan. आप लोगों से जब भी बात करें तो पेपर पेन के साथ, क्योंकि आप सबके पास तो लैपटॉप होता नहीं है, सबके पास तो आप आ, किसी के मान लीजिए ट्रेन में कोई मिल गया आपको, कोई बस में मिल गया आपको, किसी के घर चले गए, तो कोई जरूरी नहीं है कि आपके पास लैपटॉप हो, तो आप कैसे प्लान दिखाएंगे। देखिए, मानते हैं आज दुनिया डिजिटल हो गया है, डिजिटल तो हमें आना पड़ेगा, डिजिटल का जो इंपॉर्टेंस है वो कोई इग्नोर नहीं कर सकता, बट पेपर का भी आपका जो महत्व है आप उसको इग्नोर नहीं कर सकते। कभी भी आरसीएम की बातें करिए तो प्लान की जरूर दिखाइए, प्रोडक्ट भी दिखाइए। प्रोडक्ट हमारी ताकत है, प्रोडक्ट हमारा बेस है।
प्रोडक्ट हमारा बेस है, बट ज्यादातर लोगों में कंफ्यूजन कहाँ है दोस्तों? एक नया आदमी कहाँ मार खाता है? उसको लगता है कि यार ये कंपनी प्रोडक्ट भी दे रही है, पैसा भी दे रही है, जरूर प्रोडक्ट की क्वालिटी निकाल लेती होगी, कम कर देती होगी और उसी के एवज में लोगों को पैसा बांटती है। एक आम आदमी में ये धारणा है, इस चीज को समझिए। सीधा सीधा बोलते हैं कि भाई साहब आरसीएम में इसका जो प्रोडक्ट है ना वो ठीक नहीं है, इसका प्रोडक्ट बहुत महँगा है। एक कॉमन आंसर आता है। अभी मैं ट्रेन में आ रहा था, हमारे साथ दो साथी थे, तो जब अमूमन बातचीत होती है तो मैंने भी उनसे बातचीत शुरू की, तो उनका भी यही सवाल था कि आरसीएम का प्रोडक्ट बहुत महँगा है, इसकी प्रोडक्ट की क्वालिटी अच्छी नहीं है। मैंने स्लीपर पहना था, मैंने उनको अपना स्लीपर पहनाया और बोला कि सर इस प्रोडक्ट, इस स्लीपर की कीमत क्या होनी चाहिए? तो उन्होंने कहा कि यार ये तो आरसीएम का नहीं लग रहा है। मैंने कहा सर आरसीएम का है। फिर उन्होंने कहा कितने का है, तो मैंने बाकायदा प्राइस वाइस बताया, प्लान उलान की बातें की। उन्होंने मेरे साथ ज्वाइन किया, दो लोग थे, दोनों के दोनों की ज्वाइनिंग हुई। तो देखिए मैं क्या बताना चाहता हूं, कंफ्यूजन कहाँ है लोगों में, लोग कहाँ अटक रहे हैं। पहली चीज प्राइस। ज्यादातर लोगों के दिमाग में क्या है, इसका सामान महँगा है। दूसरी जगह कहां वो फंस रहे हैं, ये कंपनी सामान भी दे रही है और पैसा भी दे रही है, तो जरूर सामान की क्वालिटी अच्छी नहीं है। ये कॉमन मैन के अंदर घुसा हुआ है। आप इस चीज को समझिए, इस रोग को पकड़िए। और इस रोग का इलाज क्या है? शो द प्लान. प्लान दिखाइए। प्लान क्या है हमारा? बहुत सिंपल प्लान है। इतना सिंपल प्लान है कि कोई भी इस प्लान को शेयर कर सकता है, कोई भी इस प्लान को दिखा सकता है, कोई भी इस प्लान को समझा सकता है। आप डिजिटल भी दिखा सकते हैं, आप ऑन पेपर भी दिखा सकते हैं। कैसे दिखाना है? बहुत सिंप्लिसिटी के साथ। डिजिटल प्लान हमारी कंपनी ने ऑलरेडी फॉर्म कर चुका है, दिखा चुका है, वो ऑलरेडी हम सबों के बीच में है, हमारे बीच में बहुत सारे साथियों के मोबाइल में होगा, लैपटॉप में होगा, यूट्यूब पे भी जाके आप सर्च कर सकते हैं, आपके सामने आ जाएगा। कागज पे कैसे दिखाना है? देखिए प्लान का जो क्रक्स है, कभी भी आप आधा घंटा एक घंटा, बहुत सारे लोग तो पेपर पे नक्शा बनाना शुरू करते हैं, मत बनाइए, सब लोग जानता है यार, सबको पता है, everybody knows what is happening in network marketing. Pandit ji बोलते हैं प्लान दिखाना है, समझाना नहीं है। This is the part of information, this is not the part of motivation. But हम लोग क्या करते हैं, व्हाट वी आर डूइंग, हम प्लान को दिखाते नहीं है, हम प्लान को समझाते हैं।
और सामने वाला आदमी को गुस्सा आ जाता है। उसको लगता है कि यार हमें नहीं पता कि माधुरी ऐश्वर्या झूठ बोलती है टीवी पे आगे, हमें नहीं पता कि एक रुपए का सामान दो रुपया हो जाता है। अरे सब पता है सामने वाले को। हमें क्या करना है, छोटा छोटा इंफॉर्मेशन देना है सिंप्लिसिटी के साथ। सर ये कंपनी है, ये कस्टमर है, ये बीच के लोग हैं, ये बीच के लोगों का ये ये इतने ही भागीदारी होती है, इतना इतना प्रॉफिट शेयर करते हैं, ये एडवर्टीजमेंट होता है और ये सारा बर्डन हमारे ऊपर आता है। हमारी कंपनी क्या करती है, ये बीच के बिचौलियों को निकाल देती है, कंपनी और कस्टमर को मिला देती है, डायरेक्ट सेलिंग है और आपको डायरेक्ट एसोसिएट बायर कंपनी बनने का मौका देती है। 45% जो बीच का हिस्सा है वही पैसा हमारे आप में बांटती है, बहुत सिंप्लिसिटी के साथ, नो मोटिवेशन, कोई टाइम मत लीजिए आप। आप पाँच मिनट में शेयर कीजिए प्लान, आप प्रैक्टिस करिए, आप मेरे साथ बैठिए, मैं सात मिनट आठ मिनट मैक्सिमम दस मिनट में प्लान खत्म करता हूं, और आप भी प्रैक्टिस करिए। आप प्लान में अगर आपने ज्यादा समय ले लिया, दैट मीन सामने वाले को आपने खत्म कर दिया। हमेशा याद रखिए कि प्लान इस बिजनेस की जड़ है, इस बिजनेस की आत्मा है। सब कहते हैं, सामने वाला कहता है कि भैया हमको आरसीएम का सब प्लान पता है, हम जानते हैं, सब जानते हैं। तो आप उनसे एक सवाल पूछिए ना कि भाई साहब जानते हैं तो हमें बताइए ना, इसका प्लान हमें दिखाइए, मैं देखना चाहता हूं। सामने वाला बोलेगा कि भूल गए। उनसे बोलिए कि सर साइकिल चलाना कोई सीखता है एक बार, तो दस साल नहीं दिखाया, न, दस साल नहीं चलाया तो क्या भूल जाएगा? तो वो आदमी आपकी बात को सुनेगा। बहुत सिंप्लिसिटी के साथ उनसे बात करिए, उनको बोलिए कि सर देखिए कॉमन चीज है सर, ज्यादातर लोगों ने प्रभाव में ज्वाइनिंग कराई लोगों को, ज्यादातर भाई मौसेरा भाई, चचेरा भाई, फुफेरा भाई प्रेशर बना के ज्वाइनिंग कराया। प्लान किसी ने आज तक देखा ही नहीं, ना तो किसी ने दिखाया। आप मेरे को पांच मिनट दो सर, दस मिनट दो, ग्यारहवां मिनट होगा आप उठ जाना। टाइम लिख दीजिए कि सर ये मैं टाइम लिख दे रहा हूं। देखिए आजकल लोगों के पास समय नहीं है। एक छोटा सा वीडियो एक मिनट डेढ़ मिनट का लोग देखना चाहता है क्या? नहीं चाहता है देखना। और हम क्या करते हैं, एक एक घंटा पका देते हैं सामने वाले को। <laughs> तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप कभी भी प्लान को दस मिनट से ज्यादा मत ले जाइए, फर्स्ट ऑफ ऑल। सेकेंड चीज, प्लान में पैसा दिखाइए। बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैं बता रहा हूं। प्लान में पैसा दिखाइए। ये देखिए, हम जानते हैं कि आरसीएम का प्रोडक्ट बहुत बढ़िया है, हमने यूज कर रखा है, पिछले सत्रह साल से मैं डूबा हुआ हूं, हमने कंपनी देखा है, कंपनी के मालिक को देखा है, सब कुछ हम जानते हैं, सामने वाला नहीं जानता। आप उससे प्रोडक्ट की बात करिए, मैं ये नहीं कहता हूं, बट फर्स्ट इंस्टेंस आज सारी दुनिया पैसे के पीछे भाग रही है, एंड यू सो मनी।
हम इस बिज़नेस में क्या देख कर आए थे भाई साहब? मेरे को कोई अमृत दिखाता ना कि ये पियोगे तो अमर हो जाओगे तो मैं हाथ जोड़ देता। अमर नहीं होना है। <laughs> सिंपल सी बात मैं बता रहा हूँ। मैं बैंक वाला आदमी हूँ, पैसे की भाषा समझता हूँ। और मैं यहाँ पैसा कमाने आया था। और मेरे को प्लान में पैसा दिखाया गया। और वो मेरे को अट्रैक्ट किया सिंप्लिसिटी के साथ। तो आप पैसा दिखाओ ना प्लान में। क्या आप दिखाते हैं प्लान में? आजकल मल्टी लेग प्लान है, आप दिखाइए मल्टी लेग प्लान, कोई इशू नहीं है। सामने वाला बोलता है कि भाई साहब एक महीने में कैसे आएगा पचास हज़ार रुपया? दिखा दो ना, साढ़े तीन सौ कस्टमर बना दो आप। डिस्ट्रीब्यूटर मत बनाओ, कस्टमर बनाओ। एक एक हज़ार रुपए का साढ़े तीन सौ कस्टमर बना दो, डायरेक्ट स्पॉन्सर कर दो, आपकी पचास हज़ार रुपए कमीशन बनेगी। अब भाई वो नहीं कर पा रहा है, उसकी गलती है ना। लेकिन अगर वो पैसा कमाने आया है और पूछ रहा है कि अगले महीने पचास हज़ार कैसे आएगा, दिखाइए। कोई आदमी कहता है कि भाई साहब इसमें हमें सुरक्षा चाहिए, सिक्योरिटी चाहिए, आप उनको बाइनरी सिस्टम दिखाइए। भाई कंपनी के लिए कानून बना है, हमारे आपके लिए कानून नहीं बना है। हम बाइनरी चलाते हैं कि मल्टी लेग चलाते हैं, ये हमारी मर्ज़ी। कंपनी की मर्ज़ी नहीं चलेगी, कंपनी बंधा हुआ है गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया की रूल रेगुलेशन को फॉलो करने के लिए, बट हम नहीं बंधे हुए हैं। हम बाइनरी सिस्टम दिखा सकते हैं, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. तो बाइनरी भी दिखाइए, मल्टी भी दिखाइए, बट आप सामने वाले को चेक करिए, देखिए कि वो उसकी रिक्वायरमेंट क्या है, उसको बहुत जल्दी पैसा कमाना है। उसको बताइए कि साढ़े तीन सौ कस्टमर बनाओ सर, एक एक हजार बिज़नेस वॉल्यूम, परचेज वॉल्यूम आप जनरेट करो एक आदमी से, साढ़े तीन सौ लोगों का कस्टमर बनाओ और आप उसको कैलकुलेशन दिखा दीजिए, मैथमेटिकली प्रूव कर दीजिए कि आपकी इनकम पचास हजार से ऊपर होगी। तो बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे बिज़नेस की जो जो बेस है, जो क्रक्स है, वो प्लान करिए। मेरे सीनियर ने बोला कि सर दो प्लान रोज दिखाओ dkumar जी आरसीएम में, एक संकल्प कर लो। मैंने कहा सर अगर मैं दस प्लान दिखाऊं तो? तो वो हंसने लगे, बोले कि यार तब तो छह महीने में आप कमाल कर सकते हो। मैंने कहा सर मुझे एक लाख रुपया पर मंथ चाहिए, एक साल बाद आएगा क्या? उन्होंने कहा बिल्कुल आएगा। <laughs> देखो अपलाइन जो है ना वो बहुत बड़ी ताकत होती है। हम लोग क्या करते हैं ना, अपने हिसाब से सामने वाले को हैंडल करते हैं और यही मार खा जाते हैं। कभी भी हैंडल मत करो, नेवर हैंडल पीपल। आप अपने आप को हैंडल करो, सामने वाला चाहता क्या है। आप अगर लोगों को हैंडल करने लगोगे ना तो मार खा जाओगे आरसीएम में, कहीं भी मार खा जाओगे डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में। नेवर हैंडल पीपल, आप लोगों को हैंडल करने की कोशिश मत कीजिए। तो फिर क्या करना है, सामने वाला चाहता क्या है उसके हिसाब से अपने आप को हैंडल कीजिए। ये बहुत बड़ी चीज मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आप चाहते हैं बहुत तेज गति से काम करना, बहुत द्रुत गति से आगे बढ़ना, तो सामने वाले की रिक्वायरमेंट क्या है ये जानने की कोशिश कीजिए। You have to become a doctor, you have to behave like a doctor. Doctor क्या करता है, सामने वाले की बीमारी को पकड़ता है, मर्ज को पकड़ता है, नहीं पकड़ में आता तो ब्लड टेस्ट, यूरिन टेस्ट करवाता है। बट हम क्या करते हैं, <laughs> हम अपने हिसाब से उसको हैंडल करना चाहते हैं और यहाँ पे हम मार खा जाते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, मेरे सीनियर से मैंने पूछा कि एक लाख रुपए आ सकता है क्या? उन्होंने कहा, बिल्कुल आ सकता है। मैंने पूछा, सर, एक साल में आ सकता है क्या? बोले, बिल्कुल आ सकता है। क्यों कहा? क्योंकि वो हैंडल कर नहीं रहे थे मेरे को, वो हैंडल हो रहे थे, हैंडल हो रहे थे। और उन्होंने कहा, मैं मुझे, मैंने पूछा, करना क्या पड़ेगा? बोले, दो प्लान रोज दिखाओ ना। मैंने कहा, अगर दस दिखाऊं तो? बोले, यार, तब तो छह महीने में कमा सकते हो एक लाख। और मैं चालू हो गया। बैंक से निकलने के बाद कभी भी मैं घर नहीं आया, रात बारह बजे से पहले। एवरी एवरी इवनिंग ट्वेल्व पीएम से पहले मैं घर वापस नहीं आया, ड्यूटी करते हुए। और छठवें महीने मेरी बाईस हजार की चेक थी आरसीएम से। लोग कहते हैं ना पैसा नहीं आता, अरे यार काम तो करो यार, पागल हो गए, पैसा नहीं आएगा ऐसा हो ही नहीं सकता। दिक्कत क्या है कि हम पैसे के लिए काम ही नहीं करते। हम काम क्यों करते हैं? अंधकार में, बहुत सारे लोग अंधकार में चलते हैं, तो अंधकार में आपकी जो स्पीड होगी वो बहुत स्लो होगी। आप अपने घर के अंदर अचानक से डार्क हो जाता है तो आप कैसे चलते हो? आप तेज चल पाते हैं क्या? नहीं चल पाते। कहते हैं ना डाउट्स क्या होता है? डाउट्स अंधकार क्रिएट करता है। एंड बिलीफ सिस्टम क्या करता है? ये लाइट आपके दिमाग में रोशनी भर देगा। विश्वास करो, भरोसा करो, ये आएगा। जब मेरे साथ आया है देन वाई नॉट यू. मेरे दिमाग में क्या चला? माई ग्रेट अपलाइन आदरणीय सुजीत कुमार सिंह जी, एक बार तालियां बजा दीजिए उनके लिए। My great upline, he is sapphire, RCM part two के पहले सफायर, नॉट फाउंडर सफायर। मुझे प्राउड होता है उनके ऊपर। कोई छोटा मोटा लेवल नहीं होता भैया, बोलने में तो दो सेकंड भी नहीं लगता, लेकिन करने में ना जिगरा लग जाती है, <laughs> आत्मा लग जाता है। तो मैं क्या बात कर रहा था कि सुजीत कुमार सिंह जी की इनकम को मैंने देखा और मेरे दिमाग में बस एक ही चीज आई कि जब he can do then why not me, मैं क्यों नहीं? भाई एक कार है मेरे पास, मेरे पास इंडीवर गाड़ी है, मैं चलाता हूं और आप नहीं चला पाते। बताइए इंडीवर खराब है कि हम खराब है? हम लोग क्या बोलते हैं, आरसी में पैसा तुरंत नहीं आता। आता है भाई साहब, आता है। आपको लेना आता है क्या? मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है दो दो साल लगा देते हैं, प्लान नहीं दिखा पाते। पढ़े लिखे लोग अच्छी खासी जॉब में होते हैं, क्यों? क्या आपको प्लान दिखाना आता नहीं? आपने आपने सीखा ही नहीं, आप सीखना ही नहीं चाहते। आप दूसरे के कंधों पे रख के बंदूक चलाते हैं, अपलाइन को पकड़ के घुमाते रहते हैं, सर यहाँ प्लान दिखाना, यहाँ प्लान दिखाना, इसको दिखाना। अरे अपलाइन को दिखाओगे तो अपलाइन के पास पैसा जाएगा, आप दिखाओगे तो आपके पास पैसा आएगा। Show the plan, show the plan, show the plan, show the plan, show the plan. Plan के पीछे पागल हो जाओ।
मेरा फॉर्मूला बिल्कुल अलग है। प्लान देखेगा, पैसा दिखेगा, बिलीफ सिस्टम स्ट्रांग होगा, और जब बिलीफ सिस्टम स्ट्रांग होगा ना, वो सब कुछ करेगा यार, वो सब कुछ करेगा। और अगर प्लान नहीं दिखा रहा है कोई भी आदमी, चाहे हम हो, चाहे आप हो, चाहे एनीबडी एल्स, दैट मीन्स उनकी प्रोग्रेस रुक जाएगी, उनकी तरक्की रुक जाएगी। तो बहुत महत्वपूर्ण है प्लान सो, इसको अपने जीवन का अंग बना लीजिए। एक धनुर्धर के पास धनुष है लेकिन तीर नहीं है उसके तर्कस में, तो वो धनुष किसी काम का नहीं है। और हमारा ऐसा ये तीर है, ये कभी खत्म ही नहीं होता। <laughs> Show the plan, show the plan. ना तो देखने वाले खत्म होते हैं और ना तो दिखाने वाला कभी खत्म होता है। आप दिखाते जाओ ना। मैं पिछले सत्रह साल से प्लान दिखा रहा हूं, आज भी मैं प्लान दिखाता हूं, आज भी मैं दिखाता हूं, वन टू वन प्लान दिखाता हूं, मीटिंग में मैं प्लान दिखाता हूं, छोटे छोटे होम मीटिंग में प्लान दिखाता हूं। मेरे को प्लान दिखाने में बहुत मजा आता है। और प्लान दिखाते हैं ना, सामने वाले पे क्या असर पड़ता है आई डोंट नो, लेकिन जब भी मैं प्लान दिखाता हूं ना, मैं इतना एक्साइटेड हो जाता हूं कि मैं बता नहीं सकता। लोग मेरे से पूछते हैं, सर आपका एक्साइटमेंट का राज क्या है? मैं बोलता हूँ show the plan, show the plan. Plan दिखाने वाला आदमी बहुत एक्साइटेड होता है, बहुत एनर्जेटिक होता है। तो प्लान शो को अपनी आत्मा बना लो, प्लान शो को अपनी ताकत बना लो। No upline, no downline, no cross line, plan दिखाइए। कोई भी व्यक्ति मिलता है, बोलता है मैं किया था कुछ नहीं आया, ये वो, खूब ध्यान से सुनिए। लास्ट में सिर्फ एक सवाल पूछिए, सर आपने प्लान देखा है कभी? सर प्लान देखो, मैं दिखाता हूं। तो बहुत ताकत है शो द प्लान में। इसके ऊपर पूरी मेरी ट्रेनिंग चलती है। मैं प्लान दिखा दिखा के लोगों को बताता हूं, कागज पे दिखाता हूं, वन टू वन दिखाता हूं। और इतना ताकतवर ये यंत्र है ना कि ये कभी फेल नहीं हो सकता। प्लान दिखाने वाला आदमी स्टार भी जाएगा, डायमंड जाएगा, <laughs> कोई नहीं रोक सकता उसे। हाँ, टाइम लग सकता है, टाइम तो लेता है भाई, ये रातों रात करोड़पति बनने का फॉर्मूला नहीं है। It will take some time, but speed आपकी बहुत जबरदस्त होगी। तो बहुत सारी चीजें हैं दोस्तों। आज मेरा टॉपिक शो द प्लान था और मैंने खुद चुना इस प्लान, शो द प्लान को, क्योंकि मैंने देखा है आरसी में लोग बड़ी बड़ी बातें करते हैं, बड़े बड़े लीडर करते हैं कि सबके पास अनुभव है, सब अनुभव के खजाना है, सबके पास ज्ञान है, लेकिन ये टॉपिक कहीं ना कहीं छूट जाता है, शो द प्लान. और ये बहुत बेसिक चीज है। ये ये नेटवर्कर है, हम डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में हैं, और अगर हम प्लान्स वो नहीं कर रहे हैं, दैट मीन्स हम अपने प्रोफेशन के साथ इनजस्टिस कर रहे हैं। तो आ, मेरी टॉपिक शो द प्लान थी। आप इसको कितनी गंभीरता से लेते हो आई डोंट नो, बट हाथ जोड़ के मैं निवेदन करता हूं कि आज के बाद से अपने सीनियर के साथ बैठिए कि सर कागज पे कैसे हम पैसा दिखाएं, कैसे लोगों को प्लान दिखाएं, उनके साथ बैठ के इसका प्रैक्टिस कीजिए। और अगर आपको लगता है कि नहीं हमें dkumar जी के संपर्क में आना चाहिए, dkumar जी से सीखना, मैं सिखाने के लिए तैयार हुआ।
आप मेरे घर पे आ सकते हैं, मेरी मीटिंग में आ सकते हैं, मेरे लगातार बाहर की टूर हो रही है, आप मेरे से होटल में मिल सकते हैं आके, मैं आपको कागज पे प्लान दिखा के सिखा सकता हूं। तो बहुत बहुत धन्यवाद। मैं अपनी टॉपिक कंप्लीट कर चुका हूं। आप सबने मेरे को बोलने का मौका दिया, सुना, बहुत बहुत आभार प्रकट करता हूं।